इस दोस्तों हम लोग ने रिसेंट्ली एक चैप्टर कंप्लीट किया था जो है चैप्टर नमबर वान क्वालिटी कंट्रोल को लेखे आज हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट थे सेकंड चैप्टर दाट इस प्राउड इस पर कंसिडरेशन आफ लोग जोइंट रिस्पोंसिबिलिटी ओप उडिटर इन रिस्पेक्ट टू जोइंट आजए उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं यूजिंग दे सर्विस और गनेज़िशन मतलब ये सारे टॉपिक्स अपने कहां कवर होने वाले हैं तो यहां पर हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर टू जनरल ओडिटिंग प्रिंसिपल्स और ओडिटिंग रिस्पोंसिबिलिटीज के बारे हैं तो वी आर गोइंट डिस्कस चैप्टर नंबर टू ओडिटर्स रिस्पोंसिबिलिटीज और ओडिटिंग प्रिंसिपल्स इस चै कि CA final audit new syllabus की जब हम लोग बात कर रहे है major focus is given on clarity of standards तो हमारा यहाँ पे काम जो है वो बहुत simple है पूरे-पूरे standards को यह जो chapters में दिये गए है detail में पड़ो concept clarity एकदम 100% लिखे आओ आपके case studies, MCQs बहुत आसान हो जाएंगे and you will be able to score good जैसे हम लोग ने chapter number 1 में chapter as well, so are you guys excited to start with the second chapter now absolutely yes sir, चल, so दोस्तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे chapter number 2 की, जिसके अंदर हम लोग consequences issues की बात करने वाले हैं, एक बार देख लेते हैं essay number 240, essay number 240 के बाद essay number 250, essay number 260 essay number 260, essay number 299, essay number 402 तो यह जो है दोस्तों यह इस तारे essays अम लोग यहाँ पे discuss करने वाले हैं, 240, 250, 260, 299 and essay 402, so let us first start with essay number 240, क्या गयता है 240, so this talks about auditors responsibilities in relation to fraud, अब देखो यह standard तो हमने detail में इंटर में पढ़ा भी हो, एक बार इसको यहाँ पे institute बोलता है कि और एक बार पढ़ ले बिटा, क्योंकि अब तु CA बनने वाला है, तो तुझे इन standards की बहुत बहुत आवश्यक्ता है, तो आमने का चलो ठीक है, यह भी बढ़िया है गुरू, चलो अच्छ, so ऐसे 240 के बारे में बात करते हैं, पहली बात, आप यह समझ लीजिएगा, कि जब हम लोग अपना opinion देंगे, first thing, that is, जब हम लोग अपना opinion देंगे, तो हम लोग opinion देने के लिए, क्या बोलते हैं, तो हम लोग क्या कहता है, opinion देने के लिए, that, the financial statements, साथ में लिखते जाओ बच्छो, that, financial statements, should be, free, from, material, misstatements, whether, due to, fraud, or error, now this is very important, essay 240 को start करने के पहले, आपको यह बात, बहुत बढ़िया clear होना, बहुत ज़रूर ही है, कि whenever we are going to express our opinion on the financial statements, वो यह कहता है, कि the accompanying financial statements, should be free from material misstatements, whether, due to, fraud, or error, मतलब भाई, financial statements, तो free from material misstatements होना तो चाहिए ही चाहिए, इसमें तो कोई doubt ही नहीं है, फिर चाहिए वो material misstatements, fraud से related हो, या वो error से related, it should be free from material misstatements, कभी हम लोग अपना opinion देंगे, कि whether these accompanying financial statements gets true and fair, क्या यह बात आपको समझ में नहीं, बिल्कुँच है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, तो अब क्या हुआ, इसके अंदर आप समझ ही है, इधर हम लोग एक term दिखते है, fraud, इधर हम लोग एक बात दिखते है, fraud, fraud और error की अगर अपन बात करें, तो दोनों में अंतर क्या है, अगर अपन देखे, fraud के बारे में बीटा, तो what is fraud, so try to understand, fraud अगर अपन बात करें, तो fraud is an intentional act, to obtain unjust or illegal advantage, इसको बोलते है, fraud, समझा गया बुचा, तो this is fraud, बट अगर अपन बोले, what is error, तो error is what, other than fraud, error is what, what is error, it is an, unintentional act, it is an unintentional act, अपना कोई भी intention नहीं है, बाई बाव गलती हो गई, तो आप समझे यहां पर, error जो एनट ठीक है, ओ गया, unintentional act है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, चलो ठीक है, ओ गया, मान लिए, अगलती हो गई, चलो ठीक है, नहीं क्या करते हैं, बट फ्रॉड में क्या बोला है, भाई, intentional act, illegal या, unjust advantage, धोका देके, गलत फाइदा उठाना, इसको अपन ने क्या बोला, भाई, इस दन, इन वाट, दन इन, अ, वेरी, ओर्गनाईज्ट मैन, इस दन इन वाट, वेरी ओर्गनाईज्ट मैन, एकदब systematic मैनर में क्या जाता है, फाई, सोच समझ के, एकदब शातिर दिमाग लगा, तो इसलिए, वाट हापन से, इस लिएर Gal OH, in relation to, the risks of material misstatements, which has been caused due to fraud, becomes difficult to implement audit procedures to discover such frauds and then to respond appropriately regards to this material mistake तो आप समझने की कोशिश कीजिए हमने क्या बोला इन सब चीजों के वज़े से what is happening over here I said three things आपको ध्यान में भी नहीं होगा मेरे तीन चीज़े बोले यहाँ पे auditor को तीन बाते हो रही है भाई तीन मुश्किले auditor को यहाँ पे देखने को मिलती है one two and three तीन मुश्किले यहाँ पे auditor को देखने को मिलती है वो क्या है number one to identify and assess the risk of material misstatement due to fraud specifically fraud को लेके वो risks of material misstatement भाई हम लोग कैसे discover करे यार क्योंकि हमने क्या बोला it is done in a very organized manner in a very sophisticated manner अरे भाई मतलब एक दम शातिर दिमाख लगा के यह लोग करते है यार का तो ऐसे केस में it becomes very difficult for us to identify and assess the risk of material misstatement यही नहीं second point क्या कहता है to obtain sufficient and appropriate audit evidence wherever to obtain what sufficient and appropriate audit evidence in regards identified risk of material misstatement also to design and implement audit procedures ठीक है ना यह दिक्कत जारी हम लोग को कि भाई फ्रॉड जो है ना अब देखो risk of material misstatement को इसा ढूंड़े बाबाब आरो यार फ्रॉड कर एक्दम sophisticated manner में कराना उसको फ्रॉड एकदम concealed शातिर तरीके से मतलब cash तो वो दिखाएगा नी income दिखाएगा नी फिर scrap sale दिखाएगा नी teaming and leading करेगा बराबर के नी तो कुछ भी करके वो लोग क्या कर सकते हैं वो लोग fraud कर सकते हैं आग तू समझ बात को तो वो रिस्क को डूढ़के निकालना ना उन इसके बारे में sufficient appropriate audit evidence को पाना या उन से related क्या गहते हैं रिस्ट of material statement को जो प्रोसीजर्स अम लोग को चाहिए audit procedures to discover those risks of material mystery उसको ढूढ़ना बहुत difficult हो जाता है वही नहीं उसके बाद क्या होता है to respond appropriately बराबर के निकाए बात अलसो बिकम्स वाट वेरी डिट्रकट तो यार इन तमाम बातों को मद्दे नजार रखते हुए कि जब यह fraud होता है तो auditors are facing this problem so इसी लिए दिल ठांग के बैठिएगा दोस्तों यहाँ पर essay 240 आता है और बोलता है these are the objectives of essay number 240 these becomes what the objectives of essay 240 essay 240 बोलता है फिकर नॉट I'm here don't worry when I say 240 is here why to fear when I say 240 is here तो बोलता है तुमको कैसे risk of material misstatement को identify करना है in relation to fraud I will help you आपको audit procedure design करना है I will help you कैसे audit evidence obtain करना है I will help you how to respond I will help you you don't worry don't worry at all अगर आपको risk of material misstatement कैसे identify करना है आजाओ पढ़ा दूंगा अगर आपको sufficient appropriate audit evidence कैसे पराप करना है आजाओ शिखा दूंगा अरे या इस्सा का मेरे यह तो भाई this is what is SA240's object है समझा के अब तो बेटा थोड़ा background समझ में आएके तो क्या के रहे यहाँ पे हम लोग क्या बूर रहे SA240 deals with the responsibility of auditor in relation to what fraud in an audit of financial statements it assists the auditor in doing what it assists the auditor in doing what identifying and assessing the risks of material misstatement due to specifically क्या लिका भाई due to specifically क्या लिका हम आपे and not only that it assists in second point क्या लिका है designing procedures to detect such misstatements this is what is it तो इसलिए अगर आप फिर से इसके objectives देखोगे तो क्या लिका हम है to identify नस्थे the risk of material misstatements in the financial statements obtain sufficient appropriate audit evidence through designing and implementing appropriate responses and to respond appropriately to the identified or suspected fraud सम्जा के simple एक लिक दम सो क्या हुआ यहां पे so identify नस्थे the risks of material misstatement specifically due to fraud obtain audit evidence by designing and implementing appropriate responses and to respond appropriately so this is what is the intention of essay number 240 जमी बात बिलकोई now what is the meaning of the term fraud क्या बोला अपन ने fraud क्या है so fraud dear friends is an intentional act done by one or more कोई भी कर सकता है organization के अंदर के लोग employees third parties कोई भी with the use of deception to obtain unjust or illegal advantage जान बूच के intentional मतलब क्या जान बूच के कोई भी अरकत करी गई हो गलत फाइदा उठाने के लिए तो उसको अपन क्या बोलेंगे उसको अपन बोलेंगे as what fraud आगे बढ़े misstatements in financial statements अपन ने क्या बोला था ये बहुत important और एकदम तरही लाई ने भाई वो क्या बोल रहे है यहां फिर misstatements in the financial statements क्या बोला उसको in the financial statements misstatements in the financial statements can be because of what fraud or error भाई misstatements कैसा भी हो सकता है fraud के वज़े से भी हो सकता है या error के वज़े से भी हो सकता है ध्यान दीजेगा it can be because of fraud और it can be because of error अपने को essay 240 के हिसाब से किस पे focus रखने का है only because of what only because of what fraud essay 240 में opinion देने के लिए for opinion क्या बोला अपन ने for opinion to give the opinion अपने को देखना है कि whether it is pre from material misstatement be it fraud और be it error opinion के लिए दोनों देखने का है मेले को समझागा बात yes what is the distinguishing factor between fraud and error is the underlying action underlying action whether it is intentional or unintentional भाई अगर ये intentional है so this we call it as fraud भाई अगर ये unintentional है तो this we call it as the auditor is concerned with fraud that causes a material misstatements in the financial statements so yes we are concerned with fraud but for purpose purposes of say 240 only not for the purpose of opinion पर opinion हम लोग क्या बोलेंगे बेटा opinion के लिए वो चाहे fraud हो या वो एरर हो opinion के लिए दोनों consider करेंगे हाँ opinion के लिए दोनों but SA240 के लिए only fraud got it got it अब आगे बढ़ते हैं चल ये अपना क्या हो गया SA240 के बारे में बात हो गए सही एक दब अभी so यहाँ पर अपन बात करता है SA240 only and only बेटा only and only fraud अभी ये done हो गया ये done हो गया SA240 only and only fraud ये clear ये तो आगे बढ़ते हैं बोलो कुस्त तो बेटा हे गाईस come on okay अब यहाँ से आगे बढ़ते है so अभी यहाँ पर कहते हैं हम लोग जब fraud की बात कर रहे है so यहाँ पर कहा गया है कि there are two types हाँ अभी ध्यान से सुने fraud की पहले और तोड़ा जन्रल बात कर fraud जो है न सका है इधर ध्यान दीजेगा fraud is a broad legal concept ठीक है therefore as per SA240 auditor is concerned with those frauds that causes financial statements to be materially misstated मतलब क्या है fraud यह जो है ना भाई यह broad concept मतलब it can happen in financial statements और it can happen in other than financial statements वाला भी मामला तो अपन को focus क्या करना है कि भाई ऐसे ही fraud जो financial statements की वैन बजाती है no doubt fraud यह मतलब क्या बहते है उसको गलत quality of product चिपका दिया आप लोगों को तो यह भी तो fraud हुआ ना सही बात है poor quality का product है अपने को employee ने half day लेके full day का mark किया अपने को कोई लेना देना अपने को सिप कौन से fraud के उपपर focus रखने का है SA fraud which causes financial statements yes to be materially misstated मेरे को बाकी fraud का कोई लेना देना है नहीं boss समझा गया ऐसे fraud के उपपर focus करेगा that causes financial statements to be materially misstated good एकदम yes sir चलिया आगे बढ़ते हैं यहां से so अब अगर we are focused specifically on those frauds that causes financial statements to be materially misstated तो ऐसे यहां पे समझो there are two types there are two types of material misstatements ऐसे दो टाइप के material misstatements there are two types of intentional misstatements that causes material misstatements in the financial statements ऐसे दो टाइप के है so क्या लिगा हुए हो the two types of misstatements which become relevant to the auditor is what number one misstatements resulting from fraudulent financial reporting and misstatements resulting from misappropriation of assets so as they two types of misstatements so as they two types of misstatements but fraud broad legal concept उसके अंदर हम लोग सिर्फ उनी frauds के उपर focus करेंगे जो आपके financial statements को affect कर सकते so as aise do type material misstatements which are relevant to the auditor is number one that causes fraudulent financial reporting that is to say financial statements are intentionally fraudulently reported and misappropriation of your assets so ये दो misstatements becomes what relevant to me as an auditor under essay number 240 बहुत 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 है opportunity to do so and some rationalization of the act ठीक है न so and some rationalization तो इनके वज़े से फिर चाये ये कुछ भी हो इन दोनों के common reasons क्या है incentive pressure opportunity मौका या some rationalization तो आई ये जरह इसके बारे में हम लोग बातचीद करते है incentive or pressure to commit fraudulent financial reporting may exist when management is under pressure from sources outside or inside the entity to achieve unexpected or perhaps unrealistic earnings target or financial outcome particularly since the consequent to the management for failing to meet financial goals can be significant मतलब आपके ओपर incentive या pressure क्या है कि बहुत कुछ भी कर लो आपको क्या करना है आपको वो targets अचीव करना है so if you want to achieve those what targets unrealistic goals बरावर करें so boss you will commit what fraud उसके बार similarly individuals may individuals may have an incentive to misappropriation of assets for example because individuals are living beyond their means बरावर आपकाट से बारवर living beyond their means जितना अफोर्ड नहीं कर सकते है बट वैसी lifestyle अगर हम लोग जी रहे है तो उस lifestyle को sustain करने के लिए what they'll do they'll commit frauds उसके बाद हम लोग बात करते है about what an opportunity to commit frauds may exist when individual believes that internal controls can be overridden for example because he is in a position कि उसके ओपर इतना भरोसा है और trust और he has the knowledge about the deficiencies in internal control उसके ओपर बहुत ज्यादा हम लोग क्या कर रहे है believe कर रहे है living beyond there means मतलब क्या और उसको क्या हो लेंगे है lifestyle above normal income इसलिए फ्रॉड कर रहे हो इधर क्या हो रहे है trusted person है therefore he can do और knows deficiency in internal control that is why he is doing this fraud तो एक तो unrealistic targets अचिव करने है या वो trusted person है knowing the deficiencies उसके बाद individuals may be able to rationalize committing frauds fraudulent act some individual possesses attitude character और ethical values that allow them knowing to intentionally to commit dishonest act however even otherwise dishonest individuals can commit a fraud in an environment that imposes what sufficient pressure वन देए मतलब लोगों के ना खून में होता है बराबर के लिए अम लोगों के in द्यार ब्लड द्यार ब्लड द्यार इस वाट दे फिल नॉर्मल यहाँ ठीक एना चोरी कौन नहीं करता है आज के तारिक में आप लोग आटिकल्स क्या गर देऊ अरे इस तर ओफिस का माल अपना माल ओफिस का पेंड रहे मेरा पेंड रहे ओफिस के आपिस मेरी अड्रिस ओफिस का प्रिंटिंग पेपर मेरा प्रिंटिंग पेपर attitude is like that it's in their blood we articles we have it in our blood यह ओफिस का माल अपना है भार ऐसे ठीक है so try to understand कि कुछ लोगों के attitudes ऐसे होते so in सारे reasons के वजे से what happens is they can commit what fraud समझभा है बात को so incentive pressure opportunities rationalizations about the attitudes तो यह सारे reasons है जिसके वजे से fraud हो सकता है in the later part of the chapter अमलोग और विस्तार में discuss करेंगे कि what are the different examples इस से लेके अलग-अलग fraudulent financial reporting and misappropriation of assets में यहा तक आपको समझ में आया बच्चो very good now एक-एक चीज़को अभी अपन discuss करेंगे first we are now going to discuss how fraudulent financial reporting may be caused by the entities कैसे आपलो fraudulent financial reporting आप करते हो how fraudulent financial reporting may be caused by the entities how actually they do so इसके अंदर तीन हिस से number one first we talk about is manipulation, falsification or alteration of accounting records misrepresentation or intentional omission from the financial statements or intentional misapplication of accounting principles relating to the amounts classification, presentation or disclosure so यहाँ पे क्या-क्या हुआ तीन बाते आपन देख रहे हैं यहाँ पे देखो भाईया मजाक मजाक में बहुत ही बड़ी आसा चार्ट हो रहा है Error के बारे में तो अपने को बात फिरनी ही नहीं है For the purpose of this essay Obviously ठीक है? अब भी यह essay पूटा है आजाए So सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में Manipulation Falsification और Alteration ठीक है? तो आपने documents कोई क्या कर दिया? Manipulate change tamper कर दिया मतलब 500 का invoice बता दिया पांच अचा समझ रहे बात को तो manipulate कर दिया Falsification जूटे documents लाके दिये बराबर तो एक तरीके से उस basis पे आप fraudulent financial reporting आप कर सकते हैं Second point हम लोग क्या बोलते हैं कि there is intentional omission और misrepresentation misrepresentation in financial statements मतलब यहां तो आपने first इसमे तो आपने manipulate किया जूटा दिखाया आपने falsification इधर तो आपने जो हरकते हुई वह तो आपने पूरी गाया भी करती हैं मतलब you omitted it altogether और misrepresented it मतलब bad debts are shown as good debts समझ रहे बात को तो आप क्या कर रहे हो कि एक तो उसको दिखाई नहीं रहे हो आप दिखा रहे हो तो उसको रिप्रेजेंट ही गलत कर रहे हो तो इसके वैसे भी fraudulent financial reporting हो रहे हैं तो manipulation, falsification, alteration मतलब आप records रहे हो सेकेंड में आप जो दिखा रहे हो बराबर वो गलत तरीके से प्रेजेंट कर रहे हो उसको बराबर या तो मतलब short term borrings are shown as long term और long term are shown as short term bad is shown as good debts ऐसा गर रहे हो तो आप समझ यह there is misrepresentation intentional omission and तीसरा point क्या बोलता है बेटा there is intentional misapplication ठीक है, intentional होना बहुत जरूर ही है intentional misapplication of accounting principles जान बूच के accounting principles को गलत ही उसका एस नहीं revenue recognition बोलता है कि जब certain हो जाए तब आप book करें तब record कीजिए बट आप बोल रहे हो कि नहींने भाई अगर अब भी revenue book कर देगा तो मेरे को GST law applicable हो जाएगा मेरे को tax audit applicable हो जाएगा मैं नहीं कर सकता हूं अभी मैं उसको postpone करता हूं क्या कर रहे हो जान बूच के आप क्या कर रहे हो accounting principles को ही आप follow नहीं कर रहे हो on purpose तो इस सब से क्या हो रहा है न आप समझे यह देर इस fraudulent financial reporting आपके financial statements जो है न बॉस वो financial statements गलग तरीके से present हो रहे है समझा आभी बात को एकदम सही है तो यह यहाँ पर लिखा पाई तो how it is cost cost मतलब अपन क्या बोल रहे हैं how it is done how it is cost how you create this fraudulent financial reporting समझा क्या बात को इनीवन इनी क्वेरी तो चलिए इसको इतना नोट कीजेगा फिर आगे बढ़ता है अपना करिए उस साथ में बट इसको और जैसा space waste manage करना उसको लिखिए इसको अच्छे से अब क्या है आगे तो वसके एक्जाम्पल से एक्जाम्पल से फ्रॉडंड फााइनेशल्रेपॉर्टिंग ओपन इन्वल सक्वेइं इसको यह क्या होट एक्जाम्पल से अभी से क्या प्रॉडंड फाइनेशल रिपोर्टिंग जो भी आ घृत it involves number one management override controls management क्या गरेगा overriding the controls very good management overriding controls that otherwise may appear to be operating effectively broad can be committed by management overriding control such as techniques such as तो इन सब में क्या हो सकता है management क्या गरेगा इसको controls जो भी तीनों के लिए लगाए गए थे न इन तीनों के लिए जो भी controls लगाए गए थे management क्या गरेगा इसको management will do what management will override controls to achieve this और इसके जो examples है पिर अपन लिखते है इट इस ओन पेज नंबर 2.3 चलो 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 इसके examples किदर है page 2.3 सब्सक्राइब क्या क्या है कई से कर सकते है आई यह जरब चोरी करने के तरीके सीथ है पड़ा भाय ह्या वचपन में मस्ते तरीकर्णिंगिंगिंग फिफिटी शर्वेच जर्नल इंटरीज मतलब के पेक यूटे यूटे particularly close to the end of the accounting year to manipulate operating results or to achieve other objectives example जो किया था किसने सत्यम कंप्यूटर्स ने क्या गया उन्हों FDs जो है नहीं वो FDs उन्होंने बता दी कि इत्ती FDs है अमारे समझे गया बाद FDs जित्ती है नहीं उत्ती बता दी कि आमारे पास उत्ती FDs है इतना सेल बता दिया कि जितना उतना है नहीं करके तो all the positions were what inflated so recording what fictitious journal entries particularly close to the accounting year तो year end में इसलिए आप usually year end scrutiny करते हो न तो इसी purpose के लिए है कि साल के अंत में target show आपके अचीव नहीं हुए है उसको कैसे आभी हम लोग दिखा दे कि हाँ हमने targets अचीव किये by recording fake fictitious journal entries अगर आपका बहुत ज्यादा profit दिख रहा है तो आप क्या अगर लोगे खर्चा बता दोगे यह अगर end पे तो बहुत सी बार क्या हो जाता है आप fictitious journal entries को आप book करते हो उसके बाद inappropriately adjusting what adjusting assumptions or changing judgments to estimate account balances मतलब इधर अगर अपन example की बात करें तो example whether to classify bad or good debts मतलब whether the debtors are good or bad आप आपके मर्जी से आप उसको दिखा रहे है मतलब आप usually आप क्या गरते हो आप बता दे हो कि अगर वो one year के operating cycle के भार गया है तो it is non current बड़ अगर उसके अंदर है तो current अपने गाड चलो ठीक है but one year के बाद अगर उसका recoverability नहीं हो रहा है तो आपने उसको classify करना है as what it is a bad day but आप अभी क्या बोल रहा है आपको financial position अच्छा दिखाना है तो आप बोलते है ने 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 अभी हम लोग उसको goody दिखाएंगे even though it is bad you are showing it what good तो आप क्या कर रहे हो judgments या assumptions आप क्या कर रहे हो आपके मर्जी के सबसे आप उसको change कर रहे है न so that is what is not justified that is what is not right समझें क्या बात को उसके बाद next point क्या करता है omitting advancing or delaying reputation in the financial statements of events and transactions that have occurred during the reporting period आप क्या कर रहे हो omitting, delaying, advancing मतलब अपन क्या बोल रहे है example के लिए कि अगर मानलो अपना क्या बोल रहे है अपन let us say अपने को already अपना 38 lakhs रुपीज का sale हो चुका है अभी और 4 lakhs का sale जो है अपन क्या अगर रहे है इसको ignore कर रहे है to avoid compliance to avoid compliance of GST अच्छे से लिखता हूँ मतलब ignoring extra sales above limit to avoid compliance with to avoid compliance with GST or tax audit etc तो इसले जान बूच के अपन क्या कर रहे है उसको अपन record ही नहीं कर रहे है उसको अपन उसको show ही नहीं कर रहे है जा बोल दिखाना ही नहीं आपन को उसको तो AC बार so omitting advancing or delaying recognition in the financial statements shall we proceed from here yes next concealing or not disclosing the facts that that could affect the record amounts recorded affect the amounts recorded मतलब कुछ information आप क्या कर रहे है है उसको चुपा रहे है उसको बराबर है that could affect the amounts recorded in the financial statements जैसे for example आपका जो fact है in regards to what going concern आपकी बैन बजी पड़ी है but आप उस fact को आप दिखा ही नहीं रहे हो तो आपका going concern affected हुआ है that's a fact but आप उसको दिखा ही नहीं रहे हो अगर going concern valid है तो historical financial statements हम लोग कैसे दिखाते है और क्या बोलते है historical values दिखाते है but अगर वो going concern आपका valid नहीं है तो हम लोग realizable values पे दिखाते है तो आप उस fact को क्या कर रहे हो disclose ही नहीं कर रहे हो काई को दिखा नहीं कर अमांट्स affect हो जाएगी न तो fraudulent financial reporting हो जाएगा so not disclosing those facts आई बात समझ में कोई जो है ना debtor turned insolvent और bankrupt हो गया है तो subsequent events में अपने को प्रोविजन करना पड़ेगा उसके इसाब से तो ये facts ही आप क्या कर रहे हो ignore कर रहे हो next we talk about is what engaging into complex transactions to represent, misrepresent the financial position और financial performance of the entity holding subsidiary group companies के साथ related parties के साथ unnecessary इतने transactions करने के बराबर related party transactions unnecessary matter को क्या करने का complicate करने का and last में altering the records and terms of significant and unusual transactions about what unusual transactions जो आप रोजाना नहीं करते हो उनके क्या कर लेने के terms alter कर लेने के तो किसी को कुछ पता नहीं चलेगा तो ये examples भी बच्चा लिखके रखना so this is how fraudulent financial reporting can be what achieved by the entity ठीक है तो fake journal entries को record करने का या assumptions या judgments को change करने का delay omit या advance करना about recognition of certain items not disclosing the facts at all तो ऐसे कुछ activities आप कर सकते हो जिसके माध्यम से through that you can achieve fraudulent financial reporting please write the examples चाल वसके लिएगर प्रेबाव यास comentरे याफ ज सिंपल अएड़ दो सइए जस्गर प्रेबाव प्रेबाव याणा अब यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं अभी अपन ने क्या चिर्ट किया अब अपन बात करेंगे अब यह बहुत आप लोग यह जो है न यह इसको कैसे अपन प्लिश मतलब इसको कैसे आप अचीव करेंगे बरावर एक डब यह सो इसके बारे में अभी बात्चित करेंगे सिंपल एक डब जो मिस अप्रोप्रोप्रियेशन अपन अपन आप अपन इन्वल्स वाट theft of entities assets, theft मतलब क्या बोला, theft मतलब theft मतलब steal, ऐसा तो बोलना नहीं चीए मैंने, बट ठीक है theft मतलब क्या steal, stealing of company's assets and is often perpetrated by employees in relatively small and immaterial amounts it can also involve what management who are usually more able to disguise or conceal misappropriation in the ways that are very difficult to detect सही एक डब, so this is accomplished in variety of ways so accomplished in variety of ways including so यह यहाँ पर वापस से क्या होगे, उसके examples होगे how you actually do this, clear एक डब, yes so इसमें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, about what first is embezzlement of what receipts, पैसो की हेरा फेरी करना मतलब misappropriation on collections of accounts receivable or diverting the receipts in respect of return of accounts to personal bank accounts embezzlement मतलब क्या करना है, embezzlement मतलब हम लोग कहते हैं, उन receipts की हेरा फेरी करना, हेरा फेरी हेरा फेरी इन receipts की क्या करना, हेरा फेरी करना, इधर लिखते हैं चाब हेरा फेरी करना, ठीक है, so that is embezzlement of receipts, मतलब आप समझे, cash sales, recorded as what, credit sales, recorded as credit sales, कतम हो के बाद, cash sales को क्या करा, recorded as what, credit sales, second point क्या करता है, stealing physical assets और intellectual property, बरावा, खतम, for example, stealing inventory for personal use, stealing scrap for resale, ऐसा, third point क्या करता है, causing an entity to pay for goods and services not received by the entity, मतलब आप समझे, ordering for personal use, in name of entity, क्या गरा, entity के नाम पे मंगवाया, बट उसको personal use अपन कर रहा है, so causing an entity to pay, bill किसके नाम पे फटेगा, तो asset मतलब cash यहां पे misappropriate हो गया, या तो fictitious employees है, inflating the prices है, kickbacks है, kickbacks है, kickback मतलब क्या commission, from the vendors, kickback का scene क्या होता है, आप समझे, यह यहां पे अपना employee है, यह जो है, यहां पे कौन है vendor है, अपन इसको क्या बोलते है vendor को, sell us at inflated prices, हमको inflated prices पे दे, vendor बोलता है मैं क्यों दूँ इसको, तो यह इसको क्या बोलता है, कि भाई इसमें तेरा क्या पाए था, तो यह तो बोलता है ठीक है, तो यह बोलता है, in return, give me some extra money, मैं तेरे को higher price पे देदेगा, यह बोलता है इससे क्यों कर रहा थू, जो चुपचा क्यों लेगा, तेरा फाइदा हो रहा ना इसमें, तो in return, vendor को बोलता है, मेरे को थोड़ा फाइदा थे, तो आदा फाइदा, तेरा आदा फाइदा मेरा, जैसे, नॉर्मल रेट, अगर रहेगा, वन लैक, यह इसको बोलता है, आपन इसको sell करेंगे, किते बे, वन लैक ट्वेंटी ताउसन, इसमें का, 10,000 तेरा, 10,000 मेरा, यह जो 10,000 इसको जो हमने एक्स्ट्रा दिया, इसको अपन क्या बोलेंगे, this is called as what is kickback, समझा बात को, तो ऐसा यह लोग company का जो, एक्स्ट्रा यह जो बिटा, 20,000 रुपया है ना, ऐसा यह लोग misappropriate कर लेंगे, देखा कैसे कमीनिल हो गया, बराबर, और सेम जो अपन ने अभी उपर पॉइंट पड़ा, using entities assets for personal use, ठीक है, so, यह बात होई, using entities assets for personal use, यह इसके लिए एक सान्ट, so, इन तमाम बातों को मद्य नजर रखते होए, क्या होता है, हम लोग misappropriation of assets कर सकते हैं, so, इसके examples किदर है, so, इसके examples हम लोग लिखेंगे, examples, page number 2.3, misappropriation of assets is often accompanied by false or misleading records or documents in order to conceal the fact that assets are missing, have been pledged or authorization, auditor may suspect that assets are missing or have been pledged without proper authorization, although auditor may suspect, in rare cases identify, the auditor does not make legal determinations of whether fraud has actually been off, clear, yes, so, ऐसे करके, क्या हो जाता है, यह हम लोग ने देखा कि frauds ऐसे हो सकता है, so, coming back to fraud, जो हम लोग ने यह 3 pages में पढ़ा, क्या आपको यह बात समझ में आगे गया, कि अपने को opinion देने के लिए, financial statements चाहिए, pre-prom material misstatement, whether due to fraud or error, but उसमें हम लोग बात करें, error तो unintentional है, तो उसको रुको side में कोई दिक्कत नहीं है, but अगर fraud की बात करें, तो यह intentional act है, और इसको ढूनने के लिए, बहुत तरह जान पर आती है, तो एक guidance चाहिए, कि कैसे हम लोग audit procedures, हम लोग design करें, कैसे respond करें, कैसे identify करें, तो यहाँ पर SA240 अपने को आके help करता है, SA240 क्या बोलता है, देखो fraud एक broad legal concept है, but अब भी हम लोग से उसी frauds के बारे में बात करेंगे, that causes financial statements to be materially, that causes financial statements to be materially misstated, तो ऐसे case में दो type के frauds हम लोग को दिखता है, fraudulent financial reporting and misappropriation of assets, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, next point, क्या खेंगे, अभी यह सब fraud award का तो बात अपने पूरी समझ ली, एकदम विस्तार में हम लोग ने सीख लिया, अब बारी आती है कि आखिर सर, यह किसकी जिम्मेदार है, whose primary responsibility is to prevent and detect, prevent or detection की किसकी जिम्मेदारी, prevent and detect की जिम्मेदारी किसकी, कौन है वो, बड़ाफ़ट बात करता है इसके बारे, इस विद बोथ, TCWG of the entity and management, so the primary responsibility, इस विद TCWG and management, त्यांचा सुनना, दोनों की बीच में जो लिखावा है, वो है MCQ के लिए बहुत important, and लिखावा है, it is important that management, with the oversight of those charged with governance, places a strong emphasis on fraud prevention, which may reduce the opportunities to commit fraud, that take place and fraud deterrence, deterrence मतलब क्या, to reduce, to avoid, to deter, to stop, which could persuade individuals, not committing fraud, because of likelihood of detection and punishment, this involves commitment to creating a culture of honesty, ethical behavior, which can be reinforced by active oversight, by those charged with governance, तो bottom line उस paragraph का क्या क्या गयता है, जिम्मेदारी, management and TCWG की है, ये कैसे करेंगे, एक थोड़ा महौल बनाएंगे, और ethical behavior, culture, एक ऐसा कुछ करेंगे, ठीक है, तो ये किसकी जिम्मेदारी है, TCWG MGMD management, इसमें SA240 के हिससाब से, आपको एक डारेक्ट कोश्चन आएगा, एक्जाम में, वाट इस दे रिस्पॉन्सिबिलिटी ओफ ओडिटर, इन रिलेशन तू प्रॉड, तो बकाइदा ये main topic है, जो अपने को लिखके आना है, ठीक है? So, what is the responsibility of the auditor? आएखे ज़ड़ा समझते हैं, No.1, Reasonable Assurance, Fraud, Management Fraud, and Maintaining Professional Skepticism, Boss, ये जोए SA240 का main point है, चालो, So, क्या लिका वाई? पढ़ावाई ये, Reasonable Assurance, अपने को क्या चाहिए, Reasonable Assurance, Boss, That Financial Statement should be, Taken as a whole, are pre-fraud material misstatements, weather caused by error or fraud, ठीक है जी? Yes sir, तो हमें क्या चाहिए? That the Financial Statements, should be as a whole, free from material misstatements, owing to inherent limitations, there is an unavoidable risk, that some material misstatements, may not be detected, ठीक है? Some material misstatements, may not be detected, even though audit is properly planned, and performed in accordance with S.A.S. इसमें कोई लिक्का नहीं है, So, first point, अपने को चाहिए, कि बाउस, Reasonable Assurance, that Financial Statement, should be free from, material misstatements, Second point, क्या क्या क्याता है? PRAWD के बाए, अब बताईए, जो Potential Effects, मतलब अपन क्या बोल रहे था है? Impact, of inherent limitation, is significant, significant मतलब क्या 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 था है? Is greater, is impactful, when the material misstatements, is resulting from what? और इस case में क्या हो जाता है? आप समझेए, the risk of, not detecting, a material misstatement, resulting from fraud, is higher than that, resulting from the error. Fraud से हुए वे, material misstatements को, ढूनना काफी, मुश्किल वाला काम है, as compared to that, which is happening from the error. समझा बाता है? क्योंकि, fraud ये, sophisticated तरीके से किया गया. It is an intentional act. धोका देने की चाह से किया गया. तो बहुत शातिर दिमाख लगा जाते हैं. So, it is done with what? एकदम sophisticated, and carefully organized schemes. Designed to conciliate, such as forgery, deliberate failure to record transactions, जो भी अपनने उपर पड़े हैं. Such attempts at concealment, may be even more difficult, when it is accompanied by collusion. Collusion मतलब क्या? Coming together. Coming together. जब ये मिली भगत होगी है न, ये. जब ये मिली भगत होगी न, तब, that is when you are coming together. Management और Employees एकटा आगए, या Employees, Employees एकटा आगए, तो भाई इसको ढूनना बहुत मुश्किल होता है. So, क्या कहते हैं हम लोग यहां पर? Risk of not detecting, is higher, when it is resulting from fraud. So, collusion में cause the auditor to believe that, evidence is persuasive, when it is fact in, it is false. उसके बाद, यहां से आगे बढ़े, अगर ये Management Fraud है, देखो, ऐसे तो fraud को ढूनना बहुत मुश्किल है, अगर ये, Management, the risk of not detecting, material misstatement resulting from Management Fraud, is again what greater as compared to Employee Fraud. क्योंकि आप समझे, Employee के ओपर Management तो है, बट Management के ओपर कोई है, कोई भी नही है, तो दिक्कत ना बाला, so they are directly or indirectly manipulate the records, बराबर, they can in a position to directly or indirectly manipulate the accounting records, present fraudulent financial information, or override internal control, so इसी लिए, और difficult हो जाता है, so तमाम बातों को मद्दे नज़र रखते हुए, हमने क्या करना है, when obtaining reasonable assurance, the auditor is responsible to maintain what, professional skepticism, professional skepticism मतलब पता है, always be alert to circumstances, that indicate possible mistake, हमेशा alert रहना, कि कुछ तो भी गड़वर हो सकता है, always be what, alert, always be what, alert, कि management ऐसा कुछ गड़वर कर सकता है, तो ऐसे 240 बोलता है कि बॉस, अगर आपको कहीं पे बी, कुछ भी fraud वाला, अगर मामला आपको नज़र आता है, तो भाईया, क्या कीजिएगा, आपने ये बातें फॉलो कीजिए, कि भाई, तुम ध्यान रोखो कि आपको चाहिए, reasonable assurance, that financial statements are free from material misstatement, be it because of fraud, or because of error, that is point number one, number two क्या बुलता है, कि भाई, अगर fraud की बात करें न, तो fraud का impact greater है, and the risk of not detecting a material misstatement, resulting from fraud, is higher as compared to error, because fraud ये sophisticated, carefully organized manner में किया जाता है, third we talk about is, management fraud, the risk of not detecting, management fraud, is much higher as compared to employee fraud, because management directly, or indirectly, कुछ ना कुछ तो क्या कर सकता है, financial statements, accounting records को affect कर सकता है, last में इसलिए, you are always supposed to be what, alert, to the circumstances, that may indicate what, potential misstatements, clear एक दम, yes sir, अब चो टोपिक आगे, आप पढने वाले है न, by God, you will enjoy, this is full of examples, full of examples, यह जो टोपिक हम लोग देख रहे न, अभी यह full of examples, जित्ती भी बात है अभी तक हमने करी न, तो भेटा, it is full of examples, fraud risk factors, किस बज़े से, क्या क्या, frauds दो सकते हैं, so fraud risk factors, are the events or conditions, that indicate incentive pressure, to commit the fraud, or to provide an opportunity, to commit the fraud, तो ऐसे कौन से कौन से है, तो आईए ज़रा देखते हैं इसको, what is the incentive pressure, need to meet expectations, of third party, to obtain additional equity financing, may create pressure to commit, additional equity financing, जैसे आज के तारिख में, हम लोग देखते हैं, कि start-ups, they need what funding, start-ups need what funding, so, इसलिए वो लोग क्या करते हैं, they are under pressure, to show that they are performing very good, and for that, they may resort to what, fraudulent activities, number two, the granting of significant bonuses, if unrealistic profit targets are met, may create incentive to commit fraud, जिसमें आप लोग क्या अगर सकते हैं, ये लोग, fictitious, persons, वो दिखा देगे, कि वो लोग sale कर, आपको बता हैं, पहले, मतलब, ये जो हैं, example, ये ओला, ओला नहीं, ये किंदर होता था, ये उबर में होता, उबर में, ये उबर ड्राइवर्स हैं, ये लोग fraud करते थे, ये लोग क्या करते थे, राइट्स बुक कराते थे, अपने दोस्तों से, यारों से, आप देखो, क्या होता है, पर्स्ट पाइ राइट्स तो, फ्री होती थी, जब उबर न्यू न्यू लाँच हुआ था, तो, वो लोग क्या करते थे, अपने दोस्तों को बोलते थे, राइट्स बुक करो, वो राइट्स बुक करते थे, थोड़ा सा डिस्टेंस में ओगया राइट्स बुक, तो उनको रेटिंग मिलती थी, उनके वो तर्गेट्स अचीव होते थे, तो इसलिए कंपनी उनको और इंसेंटिव्स दीती थी, क्योंकि उबर का क्या था, कि नयाल आये ना अपन, तो भाई, आप लोगों को क्या करना है, बहुत जादा राइट्स लेनी है आपको, तो होना चीए, तो कुछ भी करो करके, तो ये लोग अपने दोस्तों यारों को ऐसे बोलते थे, अन्रियलिस्टिक करते हैं और कंपनी को लूट लिया था, फैक्ट है ये एक उसके बाद, कंट्रोल एंबार्मेंट, क्या बुला एक, एक्सपेक्टेशन ऑफ थर्ड पार्टी पर फाइनेंजी, सिग्निफिकेंट बोनस इस तो अचिव धी अन्रियलिस्टिक गोल्स, बरावर और कंट्रोल एंबार्मेंट इस नॉट इफेक्टिव में क्रेट अन ऑपर्चुनिटी तो कमित वाट फ्रॉट्स, मतलब पर एक्जम्पल, क्या गेंगे अपन, नो मैनेज्मेंट ओवर साइट, नो सेग्रीगेशन ऑब ड्यूटीज, तो ऐसने कुछ इंस्टेंस, तो इसने बहुत सारे अब अपन क्या करना आ रहे हैं, भाइसा, फुल एक्जम्पल, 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 अभी अपन से इसको एक एक पॉइंट को डिस्कस करते जाना है, ठीक है, चलू, विकॉज यह जो है न, अज़े चार्टर्ड अकाउंटेंस, अपने को पता होना चाहिए, कि यह लोग कैसा चोरी करेंगी, और जैसा वो लोग चोरी करेंगी, उसके हिसाब से अपन उनकी चोरी पकड़ सकते है, ठीक है जी, तो, आओ देखते हैं, इसको स्टेडी करते हैं, जले हैं, प्रीड फ्रोड इन्जल रिपोर्टिंग के लिए बात होते हैं, इन्सेंटिक या प्रेशर, ठीक है चल so financial stability or profitability is threatened by economic industry or entities operating conditions such as अभी pressure क्या-क्या है incentive क्या-क्या है so अगर आपका high degree of competition है और market saturation accompanied by declining margins so there is a pressure to commit what frauds high degree of competition बहुत जादा cutthroat competition है तो ऐसे case में अगर आपको उस market में survive करना है तो आपको कुछ ना कुछ तो गड़बड करनी पड़ेगी यहाँ पे आप समझे एक्जाम्पल जो है ना यह सत्यम का ही एक्जाम्पल पेस्ट है fraudulent financial reporting भाई विप्रो, TCS, भयंकर perform कर रहे थे और इनको survive करने के लिए मतलब बहुत जान प्याँ मतलब इटोंस तो आपको they are finding it very difficult so fraudulent financial reporting करना पड़ेगा बताने के लिए कि हम लोग एक्दम well to do है करके market saturation declining margins तो ऐसे केस में there is what an incentive or pressure वो pressure है उसके बाद high vulnerability to rapid changes कि there is a change in technology product obsolescence or interest rates तो again there is what an incentive or pressure कि there is a high vulnerability to rapid changes आपका दंदा जो है न यह continuously क्या है change होते जा रहा है तो आपको मतलब इतना risk create हुआ है कि भाई हम लोग कैसे survive करे such as changes in technology अब जैसे offline versus online business अगर टेक्नोलजी के वैसे पहले हम लोग उप्रेंग करते थी बिस्नेश आप टेक्नोलजी आगे तो आप online business करें तो ऐसे केस में भाई साथ प्रेशर बनता है survive करने के लिए अफ्लोट रहने के लिए बरापर product obsolescence मतलब आपका product क्या हो रहा है outdated हो रहा है अब market में अपना product कोई demand ही नहीं कर रहा है तो ऐसे केस में हमारे उपर प्रेशर है कि we fraudulently report financial statements show that we are doing fantastic, we are doing very well और interest rates बरापर if they are increasing or decreasing significant decline in customer demands and business failures in either the industry or overall economy आपका product अब लोग demand नहीं कर रहा है ठीक है ना जैसे for example landline telephone बट आपको फिर भी दिखाना है कि आप बहुत अच्छे हो बराबर बिजनेस fail हो रहा है बराबर के नहीं तो ऐसे case में इधर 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 इंडस्ट्री और ओवराल एक्रोमी तो landline टेलिपों customer demand तो उनको क्या करना पड़ेगा फ्रॉड करेगे प्रॉड़ ऑढँपоворत नहीं जहीं बराबर अनुस्टीड और ओनुसल प्रॉड ऑनुसल अच्टीड िश् वल्चीडिवण इन सारे पॉइंट्स को शलो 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 एटल में पैसा लगाया तो Google से ज़्यादा एटल के उपर प्रेशर रहेगा कि Google के requirements को, expectations को हम लोग पूरा करें, so we have to maintain the profitability or trend level expectations of the investment analyst, institutional investors मतलब we have to stick to that particular trend or level चुकि अगर भार के लोग हमारे में पैसा लगा रहे हैं, तो हम लोग को वो level maintain करना पड़ेगा, बराबर अगर हम लोग को और additional debt या financing चाहिए तो हम लोग को यह pressure है marginal ability to meet exchange listing requirements or debt repayment or other debt covenant, covenant मतलब क्या agreements तो इसके लिए आपको बताना पड़ेगा कि हम लोग क्या कर रहे हैं, बहुत अच्छा है मतलब यह जो है ना आप समझो बात को जब आप audits करते हो न तो आपने ये indicators को ढूबना है ये factors को आपने देखना है कि क्या हमारे client का product outdated हो रहा है क्या क्या technology change हो रही है क्या क्या इनके ओपर pressure है क्या ज़र्ड party ने इसके business में पैसा लगा है तो इसके expectations को पूरा करने के लिए ये लोग क्या कर सकते है कुछ भी गलत कर सकते है इनको debentures को redeem करना है तो उनका वो इतना solvency होना चाहिए ये ratio debt equity का maintain करना चाहिए मतलब आप समझो ये basically वो factors है समझे गया बात को कि that puts what a pressure बराबर this puts what a pressure on these particular organizations perceived or real adverse effect बराबर मतलब अगर हम सूचते है कि अगर हमारा adverse effect on poor financial results or pending transactions such as business combinations और contract awards मतलब अगर अपने को business combined मतलब merger करना है या हम लोग को कोई contract receive होना है to get contract बराबर अगर हमारा आप समझे ना बात को अगर हम लोग business को merge करते या contract award award होने वाला है मतलब अपने को ये contract receive होने वाला है तो क्या करते है भाई कि अगर मेरा poor financial result दिखा ना तो मुझे ये merger नहीं होएगा मुझे वो contract नहीं मिलेगा तो यार मेरे उपर न ये इतना प्रेशर है कि अगर मुझे किसी से पैसा लेना है तो मुझे वो profit level दिखाना पड़ेगा मुझे अगर additional पैसा चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा मेरा उत्ता profitability दिखाना पड़ेगा मुझे अगर list करानी है company को तो मेरे को listing requirements को fulfill करना पड़ेगा तो मुझे समझ रहे क्या बात को अगर मेरा poor financial performance दिखता है तो मेरा business merger नहीं होगा मुझे contract receive नहीं होगा यह सब दिक्कत है होगी भाई समझाए So this puts what a pressure So information available indicates that personal financial situation of management or TCWG is threatened by entity's financial performance अगर उनको financial interest है portions of significant portions of their compensation are based on that personal guarantees है excessive pressure on management or operating personnel to meet financial targets तो यह क्या है यह अगर उनका management का है TCWG का financial self interest यह self interest की बात रही है पढ़लीजे यह So यह सारे जो points है यह हम लोग ने incentive या pressure की बात करी पिर यह प्रेशर एक्सेसिव प्रेशर कैसे आते हैं उनके उपर कि उनके उपर pressure कैसे आया कि उनका खुद का जो है ना ज्यादा financial interest है मतलब they are what let us say majority shareholder है वोलो खुद तो इसके लिए वो company का कुछ खराब नहीं चाहेंगे या खराब होने नहीं देंगे या खराब होंगा तो भी दिखाएंगे नहीं बराबर है उनको significant portions of their compensation बराबर मतलब उनका remuneration बराबर यह based on targets है या इधार अपने लिखते है target based है यह कैसा यह target based है तो ऐसे case में क्या होगा उनकी personal guarantees है बराबर जैसे kingfisher का अपना विजय माल्या तो विजय माल्या ने personal guarantees दिये थे ठीक है अब opportunities मौका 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 तो अभी हम लोग बच्चा बात कर रहे हैं किसके बारे में so now we are talking about is the opportunities तो चर्चा हो रही है किसके बारे में opportunities के बारे में ठीक है तो क्या कह रहे है opportunities the nature of the industry आपका गिंदा कैसा है उसके हिसाब से अपन देखेंगे कि आपको opportunity उदर fraud करने की है या नहीं है जैसे simple simple बात है related party transactions आप fraud कर सकते हो आपका strong financial presence है और to dominate certain industry sector that allows the entity to dictate terms आदानी जो hidden bug का report में हम लोग में देखा कुछ तो facts होंगे उसके अंदर बराबर assets and liabilities revenues or expenses based on what estimates involves subjective judgments और uncertainties which are difficult to corporate corporate मतलब क्या confirm मतलब आपके asset liabilities revenues बराबर which are based on what estimates asset liabilities revenues और expenses उसमें estimates है and that are based on what subjective judgments और different uncertainties जो आप confirm नहीं कर सकते हो क्योंकि आप ऐसी industry को belong करते हो significant unusual complex transactions significant operations located or conducted across international borders use of business intermediaries जो आपके क्या बोलते हैं उसको subsidiaries associates significant bank accounts और subsidiary of branch operations in tax event jurisdictions तो ये सब क्या है आपको opportunities मिल रहा है इस सारे points MCQ के लिए important है कि which activities create what opportunities रीड कीजे उसको कि अच्छे से रीड करो उसको सिफ्गे घुर्च की घुराशा अच्छे अच्छे से रीड करो ऊसको वो मत उसको चाल बात बारी आती है The Monitoring of Management is not effective as a result of following Management का ध्यान is not effective as a result of following number one domination of management by a single person or small group without compensating controls or oversight by TCWG over financial reporting and internal control is not effective there is a complex or unstable organizational structure as evidenced by the following मतलब जो organization का structure जो है मतलब जो अपन कहते हैं जो आपकी hierarchy है बराबर that is unstable बराबर इस वज़े से और problems आसकती है difficulty in determining the organization or individuals difficulty in determining who has controlling interest in the entity complex organizational structure involving unusual legal entities or managerial lines of authority मतलब very complicated structure बनाया है hierarchy and high turnover of senior management legal council और TCWG turnover मतलब क्या कह रहे हैं हम लोग यहाँ पर जो अपन labor turnover सीखते हैं बराबर के नहीं तो इनका rotation हो रहा है बराबर के नहीं leaving and coming leaving बराबर के नहीं बहुत जादा लोग छोड़ रहे हैं तो ऐसे case में problem हो सकती है so internal control components are deficient as a result of what क्या है यहाँ पे inadequate monitoring high turnover rates accounting information that are information systems that are not effective situations involving deficiencies in internal control clear एकदम yes so क्या क्या बात यह करिए अपने incentive pressure पढ़ लिया अपने जिसके examples अपने देखे कि क्या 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 incentive यह pressure में हुआ था competition बराबर negative cash flows operating losses unusual profitability अचीव करना है वैसा pressure के बारे में बात करी opportunities के बारे में बात करी कि मौके कब मिलते है related parties के साथ मौके मिल जाते है financial presence है आपका तो मौके मिल जाते है अगर आप estimates कर सकते हो अपने इसाब से जो difficult है confirm करने के लिए तो मौका मिल गया चोरी करने का complex transactions कर सकते हो मौका मिल गया international borders है tax seven countries में located हो मौका मिल गया चोरी करने का shell companies मना ली significant bank accounts है आपके तो ये सब क्या है अलग-अलग मौके है जिसके तुरू आप क्या कर सकते हो कुछ चोरी चकारी आप कर सकते हो चलिए आगे पढ़ते है next attitudes and rationalizations अभी attitude मतलब क्या है आप सब को पता है attitude मतलब अपन बात कर रहे है about what the thought process सोच सोच के वज़े से क्या क्या हूँ सकता है communication implementation support और enforcement of entities value ethical standards by management or communication or the communication of inappropriate values or inappropriate values का or ethical standards का that are not effective मतलब आप समझ ये बात को इसमें आपन क्या गयता है कि कितने अच्छे से आप communicate implement और support या enforce करते बरावर के ने आपके values principles को अगर आपने अपने employees को बोल दिया कि भाई चोरी करना ये गलत पात है भाई नहीं नहीं करने का चोरी बीरी ये क्या फाल्तुगिरी लगा के रखा है तो ऐसे case में लोग जो है वो frauds नहीं करेंगे अगर आप communicate नहीं करेंगे आप वो values वो कुछ बराबर से enforce नहीं कर लोग चोरी करेंगे तो again try to understand we are discussing what we are talking about the attitude or rationalizations आप कितना बढ़िया तरीके से आप communicate कर सकते हो जब मम्मी आपको बच्पन में याद होगा किसी और का eraser भी लेके आते तो मम्मी आपको बहुत मारती थी बहुत पिटाई करती थी आपकी तो आप समझे है वो उतना strongly enforce किया गया था और फिर आप आज तक किसी की कोई भी चीज आपको आप हाथ भी नहीं लगाते हो बराबर है बट अगर आपको कभी ऐसा किसी ने टोका ही रोका ही नहीं तो आपका attitude बन गया कि क्या it's a normal thing पहन चोरी करना eraser लेना it's what normal समझे बात को so try to understand attitude आप कितना अपने organization में अच्छे से चीज़े communicate करते हो non financial management's excessive participation और preoccupation with selection of accounting policies और determination of significant estimates अरे जिनको ज्यान नहीं है वो लोग involved हो रहे क्या बात कर रहे हो non history of violations ये तो world famous लोग है सत्यम बराबर के नहीं उसके बाद हम लोगने बात करी नीरव मोदी लेट गितांजली ज्वेल्स अरे भया ये लोग तो जाने माने शातित लोग है fraud करने वाले ये जब आप कोई नया company start करेंगे नया business करेंगे तो उसमें भी अपने को दिखेगा कि भाई ये लोग तो क्या भाई क्या बोलने का इनको तो इनका इतियास हीच बोल रहा है their history is like that कि they have been you know non-complying with the laws and they are going to fraudulently report financial statements excessive interest by management in maintaining or increasing the stock prices or earnings मतलब उनको क्या है अपना share price बढ़ाने का है so that फिर वो market price बढ़ जाएगा बेच बिचा के नक्की हो जाएगे तो भाई उनका attitude यह है कि stock market price को inflate करो फिर उसको बेच दो अपना profit निकाल लो अगर यही उनका attitude यही उनका सूच है तो फिर problem हो सकती है practice by management of committing to analyst creditors and other third parties to achieve aggressive or unrealistic forecast अपने को third parties को खुश करने का है creditor खुश रहने चाहिए bankers खुश रहने चाहिए investor analyst ने हमेशा हमारे बारे में अच्छा बोलना चाहिए we should be in their good books तो उसके हिसाब से हमारा performance हम लोग ने अच्छा दिखाना है failing to remedy known significant deficiencies in internal control पता है गलत हो रहा है बट फिर भी वो लोग कुछ उसके ओपर action ने ले रहे क्या management बनेगा रहे थू बराबर के लिए an interest by management in employing inappropriate means to minimize the reported earnings for tax motivated reasons जान बूच के खर्चे कम दिखाना कौन बरेगा इतका tax ये डाए क्या नहीं बर्रेगा खर्चे दिखा फिक्टिशस payments दिखा बराबर के लो moral among senior management बराबर मतलब senior management management is what moral ही मतलब वो क्या बोलेगे they are not interested they are what they are not interested कौन जैसा चल रहा वैसा चलने दो senior लोग है बराबर no distinction between personal and business transaction मतलब business के लिए जो चीज़े खरदी वो अपनी है अपनी है वो personal fraud होएगा है dispute between shareholders recurring attempts by management to justify marginal or inappropriate accounting बराबर के लिए management and the current predecessor auditor is strained relationship with management and auditory strain बराबर के लिए exhibited by the following auditor और management की बीच में का रिच्टा जो है यह भाई अब थोड़ा तान तनाव वाला बन चुका है जैसे कि उनमें हर बार disputes होते है बराबर वो बोलते हम ऐसा रिपोट करें है तो बोलते नहीं वो बोल रहार तुमने short term long term का distinction नहीं दिखाय है बोलता जरुरत नहीं है अरे करना पड़ेगा भाई accounting standards को follow नहीं कर रहे है वो miss application कर रहे है तो अमेशा disputes unreasonable demands on the auditor जल्दी जल्दी वो क्या करो time पर खतम करो उसको बराबर भाई we need time इसलिए फिर वो क्या होते है उसको बाई जूस के auditor ने resignation काई को दिया यही बोला कि time पर financial statements हम लोग को दिया नहीं हम लोग जा रहे छोड़के ठीक है ना so unreasonable demands restrictions लगा रहे हमार योग पर पर आप लिए that unappropriate limit access to people इसको ने मिल सकते communicate नहीं कर सकते and domineering management behavior in dealing with the auditor especially involving attempts to influence the scope of the auditor's work तो आप अगर ऐसा करोगी यह exam में direct question आ सकता है यह direct exam में question आए गाई so ऐसे कौन से events conditions है जिसके वजह से the relationship between the management and the auditor becomes what strain तो ऐसे case में भाई फिर अपन बोले के यह गलत करने तुम हमारे साथ तो ना यह नहीं चलेगा ऐसा so this is what the point is यह कौन से है यह attitude के बारे में बात हो गई है so यह सारी बाते जो हमें incentive pressure या attitude या opportunities की जो बात करी was in relation to what the fraudulent financial reporting एक बार यह attitude वाले point बेटा पढ़ लू पढ़ने का यह सब क्या है exam के लिए direct आपको questions आएंगे ठीक है ना अच्छे से पढ़ो इसको read carefully आपको पड़ो पड़ो अच्छे से कमग गैस अंडरलेंग करो मार्किंग करो क्या क्या हो रहे हैं समझो उनके एक्टिट्यूड के बारे में बात्चित हो रही है चलिए तो फिर आगे बढ़ता है अब यहां से नेक्स्ट पॉइंट अभी अभी यह किसके बारे में हो गया प्रॉडिलेंट फाइनेंशल रिपोर्टिंग के बारे में सो इधर अपन ने इसके प्रॉड रिस्क फैक्टर्स यह एक्जाम्पल्स हमने वीड करें और उसमें क्या-क्या पॉइंट्स थे एक इंसेंटिव या प्रेशर के बारे में बात करीं फिर हमने अपॉर्चुनिटीज के बारे में बात करीं इसके एक्जाम्पल्स हमने पड़ें और उसके बाद हमने आटिट्यूड या रैश्नलाइजीशन के बारे में बात करीं इसके एक्जाम्पल्स हम दूने पड़ें सही है अभी सेम वेमें यहापे अपन को यह सेम टू सेम अभी किसके लिए पढ़ना है और मिस अप्रोप्रोप्रेशन आपसें अब आशेट की चोरी करने के लिए कैसे क्या-क्या बातें हो सकते उसके बारे में बात करेंगे इसक अपने को पता होना चाहिए कि कल चलके भाई तू आडिट करने जाएगा तो ऐसी क्या-क्या घटना है होगी कि जिसके वैसे तरको पता चलेगा कि हाव यह जो ऐससा कर रहे है यह लो ऐससा चोरी कर रहे है उसको ठीक है जी ऑके तो रिस्क फैक्टर्स डिलेटिंग टूमि पिर तीसरा एक्टिट्यूड या रैशनलाइजेशन का पढ़ेंगे तो यह वाला पार्ट जो है ना दोनों के फ्रॉड रिस्पेक्टर से खतम हो जाएंगे आपने है क्या बात है इंसेंटिव या प्रेशन कैसा मौका मिल रहा है इनको आएए देखते क्या इंसेंटिव क्या प्रेशन है परस्नल फाइनेंशल ओब्लिगेशन नमज रहेगा उस employee का personal financial obligation रहेगा उसको बच्चे की school fees पर नहीं रहेगी क्या कर सकता है वो उसका पैसे नहीं है company दे नहीं रहा है चूरी करेगा ना भाईया चूरी करेगा के नहीं करेगा करेगा ना सायब may create pressure on management or employees with access to cash or other assets susceptible to theft adverse relationship adverse relationship between the entity and employees with access to cash and other susceptible to theft may motivate the employees to misappropriate मैं इमान दरी से देखो मेरा personal obligation है मैं चोरी करेगा मेरा personal obligation कुछ नहीं है वर चलत तूम मेरे से ठीक से बातचित नहीं करेगा हर बार आके मेरे को टोकते रोकते काम नहीं कर रहा है यह नहीं कर रहा है चाला किरकिरी आहर बार चालो है चोरी करेगा बराबर उसके बाद known or anticipated future employee layoff layoff मतलब क्या समझते वह ले आप मतलब उनके jobs जो है वो हम लोग क्या करने वाले तर्मिनेट करने वाले अपने को निकलना ले पहले चोरी करके नक्के हो जो उसके बाद anticipated changes in employee compensation और benefit plans if they are going to be reduced क्या करेंगे आपर चोरी करेंगे न वावा बराबर के लिए if they are what going to be reduced चोरी कर देंगे promotion compensation of other rewards inconsistent with what expectation यार मैं सोचाता मेरा increment भी स्टक्का होगा यार तुम ने तुम ने तुसी 5% करा 5% भी काई को करा जान चोरी करके मैं आलग 15% और कमा लेता हूं न काई को टेंचन लेने का so these are what the different different incentives or the pressures resulting into what the misappropriation of assets assets को चोरी करतेंगे opportunity opportunity में क्या के रही है आपे large amount of cash in इंडे बहुत पैसा पड़ा हुआ है वो गिनते भी नहीं है इतना पैसा है इतना पैसा जो cash and carry business होते ना इतना पैसा होता समझवे भी नहीं आता वहाँ पे लोग 200-500 चोरी भी कर लेना फरक नहीं पनता inventory items which are small in size but high value or high in demand चोरी कर लो चोटू से चीज बराबर के नहीं जैसे अपना example मतलब चोटू सा गोल्ड का इतनु सा भी चुराया बहुत पैसा मिल जाएगा उसको बहुत सिल्वर चुला चुला लिया बहुत पैसा मिलेगा उसको ठीक है आईसे convertible assets bearer bonds diamonds computer chips चुरा लो उसको fixed assets which are small in size marketable and lacking observable identification of ownership अपने पेंड रहें hard disk बराबर के लिए fixed assets तो चोटा अराम से बेच सकते हैं उसको और्गानेशन में camera होगा बराबर के नहीं जैसे आमरा ये camera जिसके तुरू में recording कर रहा हूं चोटू स्वाए ऐसे चारपाश camera एक camera गाय पी पर समझ में आए कि दर है तो आईसा है तो आइसा है तो आइसा है तो आइसा है तो आइसा है वत इस वत इस अपर्चुनिटी inadequate internal control over assets may increase the susceptibility of misappropriation for example misappropriation of assets may occur because of inadequate segregation, inadequate oversight, inadequate oversight by senior management, inadequate management oversight of employees, inadequate job applicant screening, सही employee को नहीं चुना, देखा आपने लापरवाई का नतीजा inadequate record keeping of the assets, मतलब जैसे for example अपन fixed asset register maintain करते हूँ या ऐसा सीधा लिखता हूँ, fixed asset के जगा में लिखता हूँ यहाँ पे asset register की बागता हूँ inadequate system of authorization and approval, inadequate physical safeguard, lack of complete and timely reconciliation, lack of timely and appropriate documentation, lack of mandatory vacations जो rotation के लिए काम में आता है inadequate management understanding of IT, inadequate access controls over automated records तो ऐसे के यह सब जो है ना, यह क्या है इस है, मतलब भाई, तुम्में वो काबिलियत lacking है, यह internal controls आप समझे बात को, यह internal controls क्या है inadequate है अगर segregation है तो यह control, oversight है, control है, oversight है, applicant screening यह control है, record keeping control है, authorization approval control है, physical safeguarding of assets control है, reconciliation, reconciliation control है, documentation control है, vacation पे जाना, तो उसके जगा दूसरा व्यक्ति आएगा, तो यह control है, information technology, understanding होना, control है, access के उपर, तो आप समझे यह सारे, जो मैंने blue में underline करें, यह क्या है, अलग-अलग type के control है, assets के उपर के, बट अगर वही inadequate है, तो उप्रॉब्लम, समझा, read करो दुबारा से, body के अंदर, जाने दो उसे, कोई जल्द बाजी नहीं है, exam में यह direct question आएगा आपको, पढ़िए उसको, पढ़ो, पढ़ो, examples को ध्यान में रखना है, segregation of duties मतलब, example, यह बच्पन में पढ़ा था जह, इसके लिए नहीं बोल रहा हूँ कुछ में, आपको चाहिए इसके example, बोल देता हूँ, so, inadequate segregation of duties, example, accounting of cash, and collection of cash, inadequate oversight of senior management, expenditure such as travel and other reimbursement, so, इससे क्या हो सकता है, fake reimbursement हो सकता है, inadequate supervision, तो वहाँ पे भी चोरी हो सकती है, incompetent employees आएंगे, which will have what, चोरी करने का attitude, asset register, authorization, physical safeguards, reconciliation, यह तो self-explanatory है, अभी last point अपन बात कर रहे है, attitude को लेके, so, disregard to, attitude क्या है, disregard for need of monitoring or reducing risk, मतलब इज़्जत ही नहीं देना, monitoring और risks को reduce करने के लिए, अरे कौन ध्यान रखेगा यार, छोड़ना, कौन रिसको अटिटूड वैसा है, तो चोरी होईगी, internal control के उपर, focus नहीं करना, बोलते हैं, इज़्जत नहीं देना, internal control को, over misappropriation of assets, और feeling to take appropriate remedial action, behavior indicating displeasure or dissatisfaction with entity or treatment of the employee, changes in behavior or lifestyle, भाई तुम एक दम अभी तो भाई, पहले कैसे रिते तरह है, वैसा एकदम चका चौन देख दम भाई, क्या है, उससे पदा चल जाएगा, कुछ तो गडबड़े, कुछ चोरी कर रहे हो, tolerance of petty theft, आप क्या करते हो, आपका अगर 500 रुपे भी चोरी हो गया, आपको फरक नहीं पड़ता है, आपको लगता है, क्या है यह चिल्लर के लिए, क्या ही इत्ता लोड लेने का, तो gradually what will happen, आप समझ यह बात को, वो चोरी करते जाएंगे, सही एकदम, yes, very good, बहुत example हो गई है, ठीक, तो यह last point पढ़ लेते, फिर हम लोग आज का session यहीं पर end करते हैं, बॉस, क्योंकि बहुत जादा ने तो क्या हो जाएगा, वो complication हो जाएगा, फिर हो मजा नहीं आएगा, तो last topic, done थे, why evaluation of fraud risk factor is necessary, यह क्यों कर रहे हैं, आपन ऊपर का, the auditor shall evaluate to see whether fraud risk factors are present, they may not necessarily indicate the existence of fraud, not necessarily indicate existence of fraud, they have often been present in circumstances that fraud have occurred and therefore may indicate that there is a risks of material misstatement due to fraud, so fraud risk factors, अगर वो है, तो जरूरी नहीं कि वो indicate करेगा कि fraud है, बट वो यह बताएगा कि क्या यहाँ, मतलब यहाँ पर risk of material misstatement हो सकता है, the fact that fraud is usually concealed, make it very difficult to detect, nevertheless, auditor may identify the fraud risk factors, fraud risk factors cannot easily be ranked in order to of importance, the significance of fraud risk factors varies widely, some of these will present in entities where specific conditions do not present risks of material misstatement, accordingly, the determination of whether a fraud risk factor is present, and whether it is considered in assessing due to fraud, requires exercise of what professional judgment, so basically कि हम लोग क्यों consider कर रहे हैं इसको, कि fraud को ढूणना बहुत मुश्किल होता है, correct है, तो इसलिए अगर वो circumstances या वो events अगर वहाँ पर अपने को देखने को मिलते हैं, तो at least हम लोग को risk of material misstatement को identify कर सकते हैं, no doubt यह fraud risk factors vary होते हैं, बराबर है, it cannot be ranked of importance कि यह ऐसा है तो बहुत बड़ा fraud है, ऐसा है तो बहुत कम fraud है, ऐसा है, ठीक है, so this is why evaluation is necessary, okay, ऐसे 17 points है बॉस, इस essay 240 में, so जिसमें अभी तक हम लोग ने 5 points पड़े हैं, तो उम्मीद कर रहा हूँ, यह 5 points आपको बहुत अच्छे से बढ़िया तरीके से समझ में आये होंगे, correct एकदम, yes sir, so कल हम लोग मिलेंगे, और कल हम लोग यहां से आगे continue करेंगे, that is a short break, right, so, thank you,